Welcome to Pandit Upendra study classes. Guys आज का टॉपिक है विशेष समाकलन। जो गाइस मैंने विशेष समाकलन का वीडियो अपलोड किए कर चुका हूँ, तो आज मैंने देखा कमेंट बॉक्स में एक मतलब स्टूडेंट कमेंट किया था कि सर अगर इस प्रकार का question D square minus D minus two y equal sine two x का अगर इस प्रकार का क्वेश्चन दे दिया जाएगा तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे, इस पर एक अब वीडियो अपलोड कीजिएगा। तो गाइस यहाँ पे जैसे एक स्टूडेंट ने कमेंट किया, अगर कोई भी टॉपिक अगर आपको फंसता है तो वहाँ पे हमारे इंस्टा telligram का link सेंड किया हूँ, डिस्क्रिप्शन में देता हूँ, वहाँ पे जाके ज्वाइन कर लीजिए। अगर कोई भी टॉपिक फंसता है तो वहाँ से जाके आप देख लीजिए और कमेंट भी कर सकते हैं, तभी हम दूसरे क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम जैसे एक गाइस ने कमेंट किया कि सर ये ये वाला क्वेश्चन बताइए, तो मैंने आज वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, कर दिया हूँ। तो यहाँ से देखिए कैसे हम सॉल्व करेंगे। तो जो हमारा भी बताया गया था डी इक्वल क्या रखा जाता है यम, तो यानी क्या हो जाएगा m square minus m minus two और y equal sine two x, और जो y वाले y equal क्या था जीरो रखते हैं तो हमारा क्या निकलता है सी एफ। तो m square minus m minus two equal sine two x upon y, यानी y की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो, तो इसका मान क्या हो जाएगा हमारा जीरो हो जाएगा। तो क्या बचेगा m square minus c m minus two equal zero. ठीक, यहाँ पे हम सी एफ निकालेंगे। कैसे सी एफ निकालेंगे, मतलब इसका एम वन और एम टू की वैल्यू, ठीक, यानी गुणनखंड विधि से। तो गुणनखंड क्या हो जाएगा m square minus two m plus one minus two, यानी यम रख दीजिए इक्वल जीरो, तो यानी यम कॉमन कर लेंगे तो यम माइनस टू हो जाएगा और प्लस वन हो जाएगा यम माइनस टू, यानी यम माइनस टू एक में एक यम यम प्लस वन, तो यानी इक्वल जीरो। तो क्या हो जाएगी एम वन की वैल्यू क्या हो जाएगी वन माइनस वन, और एम टू की वैल्यू क्या हो जाएगी टू। ठीक गाइज यहाँ पे हम एम वन और एम टू की वैल्यू निकाल लिए, तो हम सी एफ हमारा कैसे निकलता है, सी एफ का फार्मूला आपको विशेष समाकलन में मैंने बताया था। तो सी एफ इज इक्वल क्या होता है सी वन ई की power m one x m one x plus c two e की पावर एम टू एक्स। तो एम वन और एम टू की वैल्यू रख देंगे। यहाँ पे गाइस मैंने एम वन और एम टू की वैल्यूज अलग अलग है, तो यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला लगेगा। और अच्छा अगर सेम होता है तो सी वन ई की पावर मतलब कुछ इस प्रकार का क्वेश्चन था। ठीक, तो C F is equal C one e की पावर एम वन की वैल्यू क्या है माइनस वन माइनस सिक्स हो जाएगा प्लस सी टू ई की पावर टू एक्स। तो ये हमारा सी एफ निकल आया। ठीक, ये हमारी सी एफ हो गई। अब पी आई निकालेंगे, तो पी आई का फार्मूला क्या होता है P I is equal one upon f of t into Q. ठीक, यहाँ पे क्यू रख देंगे। अब इसी यहाँ पे गाइस इस फॉर्मूले में रख देंगे तो फिर हमारा पी आई निकल जाएगा। तो पी आई निकालने के बाद जो अभिष्ट समीकरण था y equal C F plus P I, तो इस पी आई निकालेंगे, कैसे निकालेंगे one upon f of d, f of d का मान क्या था हमारा ये था यहाँ पे, यहाँ पे एफ ऑफ डी ये होता है और क्यू ये होता है, मतलब एफ ऑफ डी और क्या होता है ये क्यू। तो एफ ऑफ डी का वैल्यू ये है, क्यू की वैल्यू ये है। तो एफ ऑफ डी की वैल्यू हम रखेंगे यहाँ पे D square minus D minus two, और क्यू की वैल्यू क्या है हमारी साइन टू एक्स, ठीक ठीक। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि जैसे टी स्क्वायर की वैल्यू मतलब डी की, अब यहाँ पे हम एक फार्मूला के रूप में लिखेंगे तो साइन डी एक्स ही होता है ना, तो डी की वैल्यू कहाँ से निकलेगी दो, यानी डी स्क्वायर इज इक्वल क्या होता है माइनस टू का होल स्क्वायर इक्वल फोर, यानी माइनस टू नहीं होता, माइनस बाहर होता है, डी का होल स्क्वायर होता है। तो यानी क्या हो जाएगा हमारा D square is equal minus four. यहाँ पे हम डी की वैल्यू लेके जाके पुट कर देंगे तब हमारा निकलेगा। यहाँ पे हम पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा minus four minus D minus two upon ऊपर वन था ई इंटू साइन टू एक्स। जो हमारे डी की वैल्यू थी गाइस वहाँ पे इसी के बेस पे निकालेंगे, जो आगे वाली वैल्यू थी मतलब आगे वाला था डी का, ये भी कुछ भी अगर डी की साइन थ्री एक्स है फोर एक्स है तो ये हमारे डी की वैल्यू यही से निकाला जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे हम और सॉल्व करेंगे तो one upon minus four minus two, तो क्या हो जाएगा minus D minus six into sine two x हो जाएगा, ठीक। यहाँ पे अभी ये क्या था हमारे नीचे में है, तो यानी इसे हम बनाने के लिए ऊपर लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा, तो one upon minus D minus six की पावर वन हो जाएगा इंटू साइन टू एक्स हो जाएगा। तो यानी वन को ऊपर लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा D minus six upon minus one हो जाएगा इंटू साइन टू एक्स हो जाएगा, ठीक। इसका विस्तार करेंगे तो क्या होता है, यानी एन, यानी एन की वैल्यू ये है और इंटू ये इतनी वैल्यू, तो यानी क्या हो जाएगा वन गुणे minus D minus six into sine two x. इसका फार्मूला होता है जो विस्तार वाला फार्मूला, अगर मैंने अगले नेक्स्ट वीडियो में मैंने पहले ही बता चुका हूँ कि विस्तार करने का फार्मूला क्या होता है, वहाँ से आप जाके देख लीजिएगा। तो क्या हो जाएगा minus D minus six into sine sine two x, यहाँ पे टू है, ठीक। अब इसको हम क्या करेंगे गुणा करने के, तो minus D into sine two x minus six into sine two x. अब यहाँ पे जो डी है उसका डिफ्रेंशिएट बोल रहा है, मतलब एक बार अवकलन अवकलन किया जा रहा है, तो यानी वन इसका अवकलन करेंगे साइन टू एक्स का, तो क्या हो जाएगा one upon two cos two x, यानी साइन पहले टू एक्स को टी मानेंगे तो टू एक्स को यहाँ पे हम टी मानेंगे तो two D x is equal D t हो जाएगा, तो d x is equal d t by two हो जाएगा, तो यानी इसके बाद इक्वल टी रख देंगे, यानी डी एक्स की जगह पे डी टी बाई टू रख देंगे तो साइन टी का क्या होता है, कॉस टी हो जाता है, फिर टी की वैल्यू लेके जाके यहाँ पे पुट कर देंगे minus six sine two x. यहाँ पे डी नहीं है तो इसलिए हम अवकलन नहीं की, किया जाएगा, ठीक। तो हमारी पी आई की वैल्यू क्या हो गई, one upon two cos two x minus six sine two x, ठीक। ये हमारी पी आई की वैल्यू हो गई। और अभिष्ट समीकरण क्या होता है, अभिष्ट समीकरण y equal C C F plus P I, ठीक। तो सी एफ की वैल्यू क्या थी हमारी, सी वन ई की power minus x plus C two E की power two x plus P I की वैल्यू ये है हमारी one by two cos two x minus six sine two x, ठीक। यहाँ पे गाइस देखिएगा, एक बार नोट कर लीजिएगा, जो हम हमारी डी थी यहाँ पे भी माइनस चलता रहेगा, क्योंकि एक बार अवकलन बोला रहा तो मतलब माइनस डी था ना, तो यहाँ पे अवकलन मतलब चलता रहेगा। तो यहाँ पे माइनस कॉमन करके अगर इसे करना चाहते हैं, मतलब नहीं भी कॉमन करते हैं, तो ये हमारा यहाँ पे माइनस हो जाएगा, क्योंकि माइनस था ना। तो बस गाइस ये हमारा हो गया फाइनल आंसर। इसी प्रकार कोई भी क्वेश्चन अगर फंसता है, मतलब आता है, तो इसी प्रकार सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक। अगर आप नहीं सॉल्व करें फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर वीडियो अपलोड करूँगा। बस गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।